Hi everyone, first of all good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. So आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NATIONAL_SYMBOLS_OF_INDIA के बारे में with names. So Static GK का एक और वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। NATIONAL_SYMBOLS_OF_INDIA की बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे नेशनल फ्लैग की। नेशनल फ्लैग के बारे में आप सभी जानते हैं, तिरंगा जो है हमारा नेशनल फ्लैग है और इसको डिज़ाइन किया गया था पिंगली वेंकैया के द्वारा, अडॉप्टेड किया गया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा 22 जुलाई 1947। ये डेट्स आपको याद रखनी है। 22 जुलाई 1947 को उसको अडॉप्ट किया गया था। तिरंगा का मीनिंग ही ट्राई कलर है। आप इसमें, अ, बात करें तो सैफरन किसका सिंबल है? सैक्रिफाइस ऑफ फ्रीडम फाइटर्स के लिए। वाइट किसका सिंबल है? वाइट पीस का सिंबल है। और ग्रीन जो है ये सिंबल है फर्टिलिटी एंड प्रॉस्पेरिटी के, ठीक है। फर्टिलिटी एंड प्रॉस्पेरिटी के लिए जो सिंबल है वो है ग्रीन। जहाँ पे सेंटर में आपको देखने को मिलेगा अशोक चक्र। अशोक चक्र किसका सिंबल है ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन या नेक्स्ट हम बात करेंगे नेशनल एम्बलम के बारे में। नेशनल एम्बलम जो है इसको अडॉप्ट किया गया है फ्रॉम अशोक चक्र एट सारनाथ। और नेशनल एम्बलम जो है ये रिप्रेजेंट करता है मोटो दैट इज सत्यमेव जयते। अब यहाँ पे दिखा हुआ मो-, मोटो सत्यमेव जयते, जहाँ पे मैं आपको, अ, पूछना चाहूँगा कि सत्यमेव जयते का एक्चुअल मीनिंग है क्या, ये आप स-, साथ साथ में कमेंट जरूर कीजिएगा। ये आपके लिए होमवर्क है, सत्यमेव जयते का एक्चुअल में क्या मीनिंग है। नेक्स्ट बात करते हैं नेशनल करेंसी। नेशनल करेंसी जो है इंडियन करेंसी जो है, इंडियन रुपी जो है नेशनल करेंसी है, इसको बोला जाता है आईएनआर। रिजर्व बैंक जो है मॉनिटर करता है, जितनी भी सर्कुलेशन होती है करेंसी की इंडिया के अंदर वो सारी की सारी मॉनिटर की जाती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। सबसे पहले बात करें तो उदय कुमार धर्मिंग, अ, धर्मालिंगम ने डिज़ाइन किया गया था, इनके द्वारा डिज़ाइन किया गया था इंडियन रुपीस। और इंडियन रुपी की बात करें तो ये एक करेंसी है इंडिया की। आईएनआर क्या है? एक international organisation for standardisation currency code है इंडियन रुपी का, for which the currency symbol is, ये आप देख सकते हैं, ये करेंसी सिंबल है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, सभी ने आपने नोट्स में देखा होगा, सॉरी जहाँ पे आपने जितने भी आपके पास करेंसी है उसमें आपने देखा होगा इंडिया की करेंसी। तो नेशनल करेंसी जो है ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट जहाँ पे बात करेंगे नेशनल कैलेंडर, साका जो है नेशनल कैलेंडर है इंडिया का, ये रिप्रेजेंट करता है history of the country, symbolises the golden period of India. तो सिर्फ आपको याद रखना है नेशनल कैलेंडर कौन सा है, साका। नेक्स्ट, नेक्स्ट, अ, नेशनल सिंबल की बात करें तो ओथ ऑफ एलिजेंस की बात करें तो ओथ ऑफ एलिजेंस एक नेशनल प्लेज है इंडिया की, जो उसको बोला जाता है ओथ ऑफ एलिजेंस। आपने बहुत बार देखा होगा, जैसे अभी करंट में, अ, द्रौपदी मुर्मू जो है हमारी न्यू, अ, प्रेसिडेंट बनी है, तो उनके द्वारा जो ओथ ली गई आप उसको यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं किस तरीके से वहाँ पे ओथ ऑफ एलिजेंस ली जाती है, ठीक है। तो national pledge of India is oath of allegiance. National pledge क्या करती है इंडिया के अंदर? ये पीस को मेंटेन करती है, unity, brotherhood in the country, ठीक है। पीस, यूनिटी और ब्रदरहुड कंट्री के अंदर मेंटेन करती है, ठीक है। That is national pledge.
बात करेंगे यहाँ पे नेशनल फ्रूट के बारे में। मैंगो जो है हमारा नेशनल फ्रूट है, ठीक है, और मैंगो जो है loved by everyone and it is one of the most popular fruits in India, ठीक है। जनरली कहाँ पे कब पाया जाता है? ड्यूरिंग समर्स के दौरान आपको मैंगो ज़्यादातर देखने को मिलेगा। तो नेशनल फ्रूट है हमारा मैंगो। नेक्स्ट बात करेंगे national animal royal Bengal tiger. Royal Bengal tiger जो है हमारा नेशनल एनिमल है इंडिया का। ये एक इंडेंजर्ड एनिमल स्पीशीज है, therefore it was adopted as a national animal of India. इसलिए अडॉप्ट किया गया क्योंकि ये इंडेंजर्ड है, खत्म हो रही है, ठीक है, तो इसलिए इसको अडॉप्ट किया गया, that is national animal of India. National animal कौन सा इंडिया का? रॉयल बंगाल टाइगर। बात करेंगे next national bird peacock. Peacock जो है हमारा नेशनल बर्ड है इंडिया का। पीकॉक जो है मोस्ट ब्यूटीफुल एंड एलिजेंट, अगर हम बात करें यहाँ पे वर्ड्स की तो एलिजेंट्स वर्ड्स की बात करें तो it was adopted as a national bird in the year 1963 के अंदर इसको नेशनल बर्ड जो है डिक्लेयर किया गया है। तो उसमें आगे हम बात करेंगे 1963 के अंदर इसको अडॉप्ट किया गया नेशनल बर्ड इन 1963। तो नेशनल बर्ड की बात करें तो पीकॉक रहेगा इसका। नेक्स्ट बात करें नेशनल एंथम। नेशनल एंथम के बारे में आप सभी जानते हैं, परेड में जहाँ मॉर्निंग असेंबली में स्कूल में आपको देखने को मिलता है, जहाँ स्कूल में आपको सभी बच्चे जो हैं इकट्ठे होकर बोलते हैं। जन गण मन जो है हमारा नेशनल एंथम है इंडिया का। इसको कंपोज किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा in Bengali and was translated to Hindi later. Adopt किया गया था उसको नेशनल एंथम को इंडिया की अगर बात करें तो 1950 को कब किया गया था? ट्वेंटी फोर्थ जनवरी। ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 1950 को इसको अगर बात करें नेशनल एंथम को अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट है नेशनल एंथम के बारे में। जनगण मन जो है हमारा नेशनल एंथम है इंडिया का। कंपोज किया गया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इन बंगाली और बाद में इसको ट्रांसलेट किया गया हिंदी में और इसको अडॉप्ट किया गया नेशनल एंथम को इंडिया ने कब अडॉप्ट किया? 1950 के दौरान 24 जनवरी। नेक्स्ट बात करेंगे नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम जो है हमारा नेशनल सॉन्ग है इंडिया का। इसको लिखा गया था बंकिम चंद्रा चैटर्जी के द्वारा, अडॉप्ट किया गया असेंबली के द्वारा, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा 1950 को, ठीक है। तो वंदे मातरम जो हमारा क्या है नेशनल सॉन्ग। नेक्स्ट बात करेंगे नेशनल ट्री। नेशनल ट्री कौन सा है? बनियान ट्री जो है हमारा नेशनल ट्री है इंडिया का। ये एक core heritage, it is a core heritage of India. Banyan tree जो है एक सैक्रेड है हिंदू फिलोसफी की अगर बात करें तो इसको सैक्रेड माना जाता है, पवित्र माना जाता है। तो national tree that is banyan tree. National vegetable pumpkin जो है नेशनल वेजिटेबल है, घरों में आप सभी लोग बनाते होंगे पंपकिन को। It is one of the few plants that grow throughout the country and with few resources. तो पंपकिन जो है अब अगर आज की मौसम की बात करें, अभी की मौसम, तो आपको पंपकिन देखने को मिलेगी। तो नेशनल वेजिटेबल है हमारा पंपकिन।
बात करेंगे नेशनल हेरिटेज एनिमल की, तो इंडियन एलिफेंट को जो है हमारा नेशनल हेरिटेज एनिमल है। एलिफेंट्स जो है are birds of the being extinct, therefore the protective measure was taken and the Indian elephant was declared as a national heritage animal, ठीक है। तो national heritage animal that is Indian elephant. बात करेंगे नेशनल इक्वेटिक एनिमल, इक्वेटिक यानी पानी के बीच रहने वाला। और नेशनल इक्वेटिक एनिमल की बात करें तो गंगेस रिवर, जिसमें आप बात करेंगे डॉल्फिन की, ये आप देख सकते हैं डॉल्फिन की pictures, is known as a national aquatic animal because is the past few years the number of dolphin has decreased, ठीक है। तो कुछ इसमें कमी हुई है इसकी, कुछ सालों में आपने मतलब इसमें जहाँ पे बताया गया कुछ सालों में जो है डॉल्फिन की कमी आपको देखने को मिलेगी। Therefore to protect them it was declared the national aquatic animal. इसको प्रोटेक्ट करने के लिए इसको डिक्लेयर किया गया है नेशनल इक्वेटिक एनिमल। बात करेंगे नेशनल रिवर के बारे में, 2008 के अंदर गंगा रिवर को डिक्लेयर किया गया national river of India to achieve the goal of the Ganga action plan. Ganga action plan आ गया ताकि उस प्लान को अचीव करने के लिए 2008 के अंदर गंगा रिवर को डिक्लेयर किया गया नेशनल रिवर। सबसे लंबी रिवर इंडिया की 25 25 किलोमीटर की लेंथ, ठीक है, उत्तराखंड से निकलती है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नेशनल रिवर के बारे में, तो Ganga is the national river. तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा video national symbol of India with names, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो Static GK का एक पार्ट बन जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.